हलो फ्रेंड्स, वेरी गुड आफ्रनून, कैसे आप सब, होप आप सब अच्छे होंगे जैसा कि आप सब को पता है, सिक्योरिटी अनलिसिस और पोर्टफोलियो मेनेजमेंट के अमारी सीरीज चल रही है जिसमें कि आज हम पढ़ेंगे, Emergence to Single Index Model, यह जो विलियम शापे थे, इन्होंने 1963 में एक मौडल इंट्रोड्यूस किया था, जिसको बोलते हैं, हम लोग शापे Single Index Model, तो इसको मतलब इंट्रोड्यूस कराने की जरूरत क्यों पढ़ी, यह Emergence इसका कैसे हुआ, कब हुआ, कहां से हुआ, तो आज हम लोग बेसिकली इस वीडियो में इसी के बारे में पढ़ेंगे, तो आईए देख लेते हैं, In 1952, Harry Markowitz published a portfolio selection model that maximized a portfolio return for a given level of risk, 1952 में Harry Markowitz से, उन्होंने एक portfolio selection model को introduced किया था, पब्लिश किया था, जिन्होंने उसमें क्या किया था, जो portfolio का return उसको जाधा कर दिया था, लेकिन एक level of risk, मलब आप कितना risk लोगे तो उसमें आपको कितना जाधा से जाधा return मिल सकता है, उन्होंने इस model में बताया था, This model required the estimation of, अब इस model को किस किस चीज़ की जरूरत थी, expected return for each security, हर एक जो security है, उसका expected return find out करना, मलब हर एक security में अगर आप अपना पैसा invest कर रहे हो, तो उसके बल्ले आपको कितना return मिलेगा, यह find out करना, variances for each security, हर एक security का variance find out करना, a covariance matrix that calculated the covariance between each possible payer of securities within the portfolio based on historical data और through scenario analysis, अब देखिए क्या करना, कि हमारे से पास बहुत सारे securities available होती है, तो उनको क्या करना, कि हर एक security को एक दूसरे से compare करना, और फिर find out करना, कि हमें given level of risk में, लेकिन किस का return ज़्यादा मिल रहा है, तो basically यही है, single index model का emergence, तो hope आपको यह वीडियो समझ में आया होगा, अगर फिर भी किसी को कहीं कोई problem हो, तो आप मुझे comment section में comment करके पूछ सकते हैं, thank you so much, please like, subscribe and share my channel, और अगर किसी को भी note चाहिए, तो मेरा description box चेक कर सकता है, thank you.